सरकार की लाख खोशिशों के बावजूद सूबे से रफतार का कहर थमनी का नाम नहीं लिरा है ताजा मामला कटेहार का है यहां बेलगाम ट्रक और आटो की सीधी भिढ़न्त में दो लोगों की दर्दनाक मौत हो गई जबकि दो अन्य बुरी तरहे जखमी हो गई गंभी रूप से जखमी लोग अस्पताल में जिंदगी और मौत के बीच जग लड़ रहे हैं दरसल पूरा मामला जिले के मनिहारी थानक शेत्र का है यहां कटेहार मनिहारी मारग पर पागल बाड़ी गाउं के पास एक अनिंतरित ओवर्लोडेड ट्रक यात्रियों से भरी आटो से आमने सामने जाट कराई टकर इतनी भयाव है थी कि आटो के पर खच्च उड़ गए और ट्रक पलड गया और गिट्टी आटो सवार यात्रियों पर गिर पड़ी जिसे मौकाई वारदात पर दो लोग गिट्टी में जिन्दा दफन हो गए जबकि दो बुरी तरहे से जक्मी हो गए गट्टना के बाद स्थानिय ग्रामीडों और जेसिबी की मदद से गिट्टी से दबे शवों को बाहर निकाला गया इस दर्दना खादूसे के बाद परिजनों का रोरू कर बुरा हाल है इस गटना के बाद लोगों का गुसा इस्थानिय परिशासनी के खिलाव पूट पढ़ा है और लोग टायरे जलाकर प्रदर्शन करने लगे इसके बाद मौके पर पहुँचे इस्थानिय पुलिस और प्रिशासनी के अधिकारियों की मदद से थोड़ी दिर बाद स्रड़क जाम को खत्म कर शव को पोस्ट मॉटम के लिए कटेहार सदर स्पताल भेज दिया पंजाब के सरी टीवी के लिए कटेहार से राजीव की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद